नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल, मेरे चैनल Backbencher's में। दोस्तों, मैं लेके आया हूँ करंट अफेयर की सीरीज़ लेके, जिसमें मैं डेली पाँच आपको करंट अफेयर ऐसे बताऊंगा जो एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इम्पोर्टेंट है। ऐसे क्वेश्चन जो कि एग्ज़ाम में आते हैं। अभी कोरोना काल चल रहा है, जैसा कि आप जानते हैं, लॉकडाउन लगा है, सब जगह आप घर में हैं, तो आप मेरे इस चैनल को देखेंगे। अगर मैं आपको डेली पाँच बताऊंगा तो महीने में आपके डेढ़ सौ हो जाएंगे, साल में करीब सत्रह सौ, दो हज़ार हो जाएंगे। कुछ हो ना हो आपका ये तैयार तो हो ही जाएगा, करंट अफेयर आपका पूरा तैयार हो जाएगा, स्टैटिक करंट अफेयर। तो चलिए बिना देरी करते हुए हम इसको स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा टॉपिक है प्रदर्शन सूचकांक को कैसे ट्रिक से करें। याद कराने की जिम्मेदारी मेरी है। एक आप कॉपी ले लीजिए, पेन लिख लीजिए, उसमें आप लिख लीजिए इसको और गांठ बांध लीजिए। जैसा कि मैं बता रहा हूँ, सिर्फ आपको देखना है और इसको देखते ही आपको याद हो जाएगा। मैं आपको बताऊंगा कि विभिन्न जो प्रदर्शन हैं, जो सूचकांक हैं, अलग-अलग हैं, उसमें इंडिया की क्या पोजीशन है, क्या रैंक है, जैसे कि आपको दिख रहा होगा। अगर आप एग्ज़ाम वगैरह देते होंगे तो आपको पता होगा कि ये एसएससी, पुलिस, स्टेट सिविल सर्विसेज, मतलब लगभग सारे एग्ज़ाम ये टॉपिक कवर कर देगा। तो पहला देखते हैं कोविड नाइन्टीन प्रदर्शन सूचकांक 2021। उसमें भारत की जो रैंकिंग है वो है 86। 86। अब इसको ट्रिक से कैसे याद करें? 86 मतलब 8 और 6। देखिए, जिनको भी कोरोना वगैरह हो रहा है वो अच्छे हो जा रहे हैं, मतलब वैक्सीनेशन जिनको लग रहा है वो अच्छे हो जा रहे हैं। अच्छे अच्छे मतलब आ से 8 हो गया, अच्छे से हो गया, छः से हो गया 6। सेकेंड वाला देखते हैं भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक 2020। इसमें भारत की रैंकिंग सेम हैगी, मतलब 8 और 6, 86 मतलब। तो अब इसको ट्रिक से ऐसे याद करेंगे कि भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक, भ्रष्टाचार कब दूर हो सकता है हमारी कंट्री से, कब हो सकता है दूर? जब सभी लोग अच्छे हो जाएंगे। तो सेम ट्रिक, आ से हो गया 8 और 6 से हो गया 6। तीसरा देखते हैं वैश्विक जलवायु जोखिम सूचकांक। वैश्विक मतलब सारी जो वैश्विक जलवायु जोखिम, मतलब हमारी जो जलवायु है वो है जोखिम में। अब इसको सही करने के लिए हम सबको साथ में खड़ा होना पड़ेगा। सात से हमारी ट्रिक बनती है 7, मतलब भारत का जो रैंकिंग है वो होगी 7। इसके बाद हमारा आता है मानव स्वतंत्रता सूचकांक 2020।
अब मानव स्वतंत्रता सूचकांक मतलब मानव को स्वतंत्रता कब मिली? हम जानते हैं हमें 1947 में स्वतंत्रता मिली। तो कैसे मिली? जब सभी लोग एक एक करके सामने आए और लड़े, तभी हमें स्वतंत्रता मिली। तो मानव स्वतंत्रता सूचकांक एक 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 मतलब ट्रिपल वन इसकी रैंकिंग इंडिया की है। इसके बाद देखते हैं मानव विकास सूचकांक 2020। तो मानव का विकास कब होता है? अभी जहाँ हम रहते हैं, अभी का जो दौर चल रहा है उसमें मानव का विकास कब हो रहा है? एक साल से जब बच्चा पैदा होता है और इकतीस साल तक जब वो बड़ा होता है तो इस दौरान उसका विकास होता है। तो मानव विकास सूचकांक एक से इकतीस मतलब वन थर्टी वन। उम्मीद करता हूँ आपको ये ट्रिक अच्छी लगी होगी और आपको ये याद भी हो गए होंगे। अगर आपको ये पसंद आ रहा है तो मैं इसको डेली डालूँगा। चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए। Thank you.